आज हम आप लोगों को टांगों की अस्थियों अर्थात बोन्स ऑफ लेग्स के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। आप लोग ये जो चित्र देख रहे हैं ये मानव की टांग का कंकाल है। हड्डियों के हिसाब से अगर देखा जाए तो हमारी टांग में तीन भाग होते हैं। पहले ये वाला जांघ कहलाता है, जो ये वाला भाग है इसे जांघ कहते हैं। इसमें फीमर हड्डी पाई जाती है। और इसके बाद दूसरा ये वाला जिसे जंघा या क्रस कहा जाता है। इसमें दो हड्डियां होती हैं, टिबिया और फिबुला। घुटने के बीच में एक कैप वाली हड्डी होती है जिसे पटेला कहते हैं। जो बीचों बीच में ये वाली हड्डी है इसे पटेला कहा जाता है। और तीसरा भाग है पैरों वाला या फुट वाला, इसमें टार्सल, मेटाटार्सल और अंगुलास्थियां पाई जाती हैं। तो चलिए इन सभी हड्डियों के बारे में एक एक करके चित्र सहित समझ लेते हैं। तो पहली हड्डी है फीमर। तो इस फीमर का अलग से चित्र देखा जाए तो ऐसे दिखती है। फीमर हमारे शरीर की सबसे लंबी और सबसे भारी हड्डी होती है। बहुत से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में प्रश्न पूछा जाता है कि हमारे शरीर की सबसे लंबी और भारी हड्डी या सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है, तो बताएंगे फीमर। ये आप लोग याद रखेंगे कि फीमर हड्डी शरीर की सबसे लंबी और भारी अस्थि होती है या हड्डी होती है। इसका ऊपरी सिरा गोल होता है। जो ऊपर का सिरा है ये गोल है, जो श्रोणि मेखला या पेल्विक ग्रिडल के एस्टेबुलम में फिट होता है। जो ये ऊपरी सिरा गोल वाला है ये श्रोणि मेखला या पेल्विक ग्रिडल के एस्टेबुलम में फिट रहता है, उसी में धंसा रहता है। इस गोल वाले शीर्ष के नीचे कुछ सकरा भाग होता है। इसी के नीचे देखिए ये कुछ सकरा भाग है जिसे ग्रीवा अथवा नेक कहा जाता है। ग्रीवा या नेक कहते हैं। ग्रीवा के नीचे बाहर की ओर ग्रेटर ट्रोकेंटर होता है, ग्रेटर ट्रोकेंटर होता है जिस पर जांघ की पेशियां अथवा मसल्स लगी होती हैं। जो ग्रेटर ट्रोकेंटर है इस पर जांघ की पेशियां या मसल्स लगी होती हैं। और भीतर की ओर लेसर ट्रोकेंटर उभार होता है। जो भीतर की तरफ अगर देखा जाए तो ये वाला लेसर ट्रोकेंटर उभार है। फीमर की लंबी दंड अथवा सॉफ्ट घुटने तक मध्य रेखा की ओर झुकी हुई होती है। जो फीमर की सॉफ्ट है ये घुटने तक मध्य रेखा तक झुकी हुई है। फीमर का निचला सिरा कुछ चपटा होता है। अगर नीचे के भाग को देखा जाए तो कुछ चपटा है और इस पर पीछे की तरफ मध्यवर्ती उभार या मीडियल कॉन्डाइल पार्श्व में एक पार्श्वीय उभार अथवा अस्थिकंद होता है। यानी पीछे की तरफ मध्यवर्ती उभार या मीडियल कॉन्डाइल होता है और बगल में एक पार्श्वीय उभार या अस्थिकंद होता है। चलिए अब पटेला या नी कैप के बारे में जान लेते हैं कि नी कैप क्या है। तो प्रत्येक घुटने पर आगे की ओर स्थित एक छोटी त्रिकोणाकार हड्डी होती है। जो पटेला है ये दोनों घुटनों पर आगे की तरफ स्थित होती है, छोटी सी होती है और कैसी त्रिकोणाकार हड्डी होती है। अर्थात पटेला एक छोटी सी तिकोनी अस्थि है जो घुटने के जोड़ के सामने स्थित होती है। जहां घुटने का जोड़ होता है पैरों में, उसके सामने स्थित होती है। यह कंडरा में कैल्सीकरण के कारण बनती है। मतलब यह हड्डी टेंडन के कैल्सिफिकेशन से बनती है, टेंडन के कैल्सिफिकेशन से बनती है, इसका निर्माण होता है। ऐसी हड्डी के सेसमाइड अस्थि कहा जाता है। जो ऐसी हड्डी होती है उसको क्या कहते हैं? सेसमाइड अस्थि कहते हैं। यह फीमर के अस्थिकंधों से संधित होती है, अर्थात पटेला हड्डी फीमर के उभारों से जुड़ी रहती है। संधित होना यानी जुड़े रहना, और एक लचीले स्नायु द्वारा जंघा की टिबिया हड्डी से जुड़ी होती है। और किससे? तो लचीले स्नायु के द्वारा जंघा की टिबिया हड्डी से जुड़ी होती है। यह घुटने की संधि की सुरक्षा करती है और घुटने के मुड़ने में हेल्प करती है। मतलब पटेला घुटने के मुड़ने में सहायता करती है और जोड़ की सुरक्षा भी करती है। चलिए अब आते हैं टिबिया और फिबुला पर। तो टिबिया बड़ी, मोटी और भीतर की ओर होती है, यानी कि टिबिया जो है ये बड़ी होती है, मोटी होती है और अंदर की तरफ कहा जाए तो अंगूठे की तरफ होती है, जिधर हमारा अंगूठा होता है उस तरफ होती है। इसी के पास फिबुला छोटी, पतली और बाहर की ओर होती है। और इसी के जस्ट पास में, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, जो फिबुला है वो छोटी है, पतली है और बाहर की तरफ है। अर्थात फिबुला एक छोटी सी पतली हड्डी है जो बाहर की तरफ अथवा अंगुलियों की तरफ होती है। टिबिया के घुटने वाले सिरे पर एक मध्यवर्ती और एक पार्श्वीय उभार होता है। टिबिया का जो घुटना वाला सिरा, जिधर घुटना होता है उधर वाले सिरे पर एक मध्यवर्ती और एक पार्श्वीय उभार होता है अथवा अस्थिकंद होता है, या अंग्रेजी में कहें तो medial and lateral condyle होता है, जो फीमर के उभारों से जुड़ता है। किससे जुड़ेगा ये? फीमर के जो उभार होते हैं उसी से जुड़ा रहता है। पार्श्वीय अस्थिकंद या लेटरल कॉन्डाइल के निचले भाग पर फिबुला का गोल वाला भाग जुड़ता है। जो पार्श्वीय अस्थिकंद है या लेटरल कॉन्डाइल है, इसके नीचे वाले भाग पर फिबुला का गोल वाला भाग जुड़ता है, जो गोल वाला भाग है। टिबियल ट्यूबरोसिटी से पटेला स्नायु जुड़ा रहता है। जो टिबियल ट्यूबरोसिटी है इससे पटेला स्नायु जुड़ा रहता है। टिबिया का दूरस्थ सिरा या निचला सिरा कह लीजिए गुल्फ से संधि करता है या जुड़ता है। संधि करना यानी जुड़ना। चलिए अब पैरों की हड्डियों को जान लेते हैं। तो प्रत्येक पैर में तीन भाग होते हैं, गुल्फ, तलुआ और पादांगुलियां।
तो गुल्फ वाले भाग में तीन लाइनों में सात टार्सल हड्डियां होती हैं। जो गुल्फ वाला भाग है इसमें तीन लाइनों में हड्डियां पाई जाती हैं और तीनों लाइनों की मिला करके कुल सात हड्डियां यानी कि सात टार्सल हड्डियां होती हैं। तलवे में पांच लंबी बेलनाकार मेटाटार्सल हड्डियां होती हैं। अब तलवे की बात की जाए तो तलवे में पांच लंबी बेलनाकार अस्थियां पाई जाती हैं या मेटाटार्सल हड्डियां पाई जाती हैं। और पादांगुलियों में यानी पादों की अंगुलियों में हड्डियां होती हैं जिनकी संख्या अंगूठे में दो तथा अन्य सभी अंगुलियों में तीन तीन अंगुलास्थियां होती हैं। अंगूठे में दो हड्डियां होती हैं और अन्य सभी अंगुलियों में तीन तीन हड्डियां पाई जाती हैं।
इस प्रकार से पादों में तीन भाग बताए गए हैं, गुल्फ, तलवा और पादांगुलियां। तीन भागों में जो गुल्फ है, गुल्फ में तीन पंक्तियों में यानी तीन लाइनों में सात टार्सल अस्थियां पाई जाती हैं। जो गुल्फ है इसमें तीन लाइनें हैं और तीन लाइनों में सात टार्सल अस्थियां पाई जाती हैं। नाम क्या है? टार्सल अस्थियां या टार्सल बोन्स या हड्डियां। फिर तलवे में जो तलवा है इसमें पांच लंबी मेटाटार्सल अस्थियां होती हैं। जो तलवा है हमारा पैरों का, उसमें पांच लंबी मेटाटार्सल अस्थियां होती हैं या मेटाटार्सल हड्डियां होती हैं। और इसके बाद उंगलियों में आते हैं तो पादांगुलियों में अंगुलास्थियां होती हैं। पादांगुलियों में क्या होता है? अंगुलास्थियां यानी अंगुली की हड्डियां होती हैं। जिसमें अंगूठे में दो, जो हमारा अंगूठा पैरों का है उसमें दो हड्डियां होती हैं और जो अन्य चार अंगुलियां बची उन सभी में तीन तीन अंगुलास्थियां पाई जाती हैं या तीन तीन हड्डियां होती हैं।